पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती रहती है। पृथ्वी की दूसरी गति जो सूर्य के चारों ओर कक्ष में होती है, उसे परिक्रमण कहा जाता है। इस स्पीड का अंदाजा लगाया जाए तो सूर्य के चक्कर में पृथ्वी 30 किलोमीटर प्रति सेकंड के हिसाब से घूमती है, जो काफी तेज है। क्या आप जानते हैं पृथ्वी के घूमने की स्पीड कितनी है? पृथ्वी 1000 माइल्स यानी 1600 किलोमीटर की स्पीड से घूमती है। हालांकि पृथ्वी पर बैठे लोगों को इतनी तेज स्पीड का बिल्कुल अंदाजा नहीं हो पाता है। वहीं सूर्य के चारों ओर लगाने वाले चक्कर की बात करें तो इस चक्कर को तीन सौ पैंसठ दिन 6 घंटे और 9 मिनट लगते हैं। पृथ्वी अपने अक्ष पर पश्चिम से पूरब की ओर घूमती रहती है, जिसे पृथ्वी की दैनिक गति कहते हैं। एक घूर्णन पूरा करने में पृथ्वी 23 घंटे छप्पन मिनट और चार योज नौ सेकंड का समय लेती है। पृथ्वी की दैनिक गति की वजह से ही दिन और रात होते हैं। इस एक चक्कर में पृथ्वी 460 मीटर प्रति सेकंड के हिसाब से घूमती है। वायुमंडल में पक्षी, हवाई जहाज आदि जो भी चीजें उड़ती हैं, वे सब भी वायुमंडल के साथ साथ उसी गति से घूमती है।
पृथ्वी अपनी धुरी पर 1600 किलोमीटर की गति से घूमने एक चक्कर प्रति 24 घंटे के साथ साथ सूर्य के चारों ओर भी लगभग चौबीस हजार किपी की गति से घूमती एक चक्कर प्रतिवर्ष है। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाने पर पृथ्वी पर साल बदलते हैं। सूर्य का एक चक्कर लगाने में पृथ्वी को तीन सौ पैंसठ दिन 6 घंटे और 9 मिनट लगते हैं।
सूर्य के चक्कर में पृथ्वी 30 किलोमीटर प्रति सेकंड की गति से घूमती है, जो काफी तेज है।